हाय एवरीवन, मैं हूं आपका Satish. Welcome to my YouTube channel. आज हम इस छोटे से एक्वेरियम के बारे में जानेंगे। ये जो आप देख रहे हो ये प्लास्टिक का एक्वेरियम है, इसके नीचे व्हील्स भी है। सो इससे मुझे फ़ायदा क्या होता है, एक जगह से दूसरी जगह लेकर जाना या शिफ्ट करना या थोड़ा बहुत पानी भी चेंज करना होता है तो काफ़ी आसानी से चेंज कर लेता हूँ और मुझे डर भी नहीं लगता कि टूट जाएगा, क्योंकि शीशे में काफ़ी डर लगता है। और दूसरा एक प्रॉब्लम होता है कि टेबल में पानी बहुत ज़्यादा फंस जाता है। ये जो आप टेबल देख रहे हो थोड़ा बहुत ख़राब हो गया है, इससे पहले शीशे का था इसीलिए इतना ख़राब हुआ। तो ये एक अच्छा ऑप्शन है जो भी थोड़ा क्रिएटिव सोचते हैं। कुछ लोग सोचते हैं प्लास्टिक मछलियों के लिए अच्छा नहीं है। पहली बात है ये मछली हम खाते नहीं हैं तो हम सुरक्षित हैं। दूसरी बात है कि आप सप्ते में एक दो बार क्लीन कर लो, कुछ नहीं होगा। और इसमें स्नेल्स भी डालोगे तो अपने आप इसको क्लीन करता रहता है। तो प्लास्टिक थोड़ा हार्ड प्लास्टिक है, हार्ड प्लास्टिक इतना जल्दी पानी में गलता नहीं है। यस, मैं मानता हूँ शीशे से शीशा थोड़ा अच्छा है लेकिन कंफर्ट नहीं है। तो इसमें मैंने मिनरल वाटर डाला हुआ है। जनरली इस तरह का एक टिन आता है और इस टिन से जो पानी आता है उस पानी को मैंने डाला हुआ है। हफ्ते में एक दो दिन का पानी में चेंज करता रहता हूँ। जब से मैंने ये स्टोन्स डाला है, नज़दीक में मेरा समुंदर है तो समुंदर के नज़दीक जितने भी क्रिएटिव चीज़ें मिलते हैं वो सारे मैं लेकर आकर इसमें डाल रहा है। फ्री में मिलता है समुंदर में। तो तब से थोड़ा स्मेल आना कम हुआ है। रीज़न एक है कि जितने भी फिशेस होता है उनका जो वेस्ट होता है और खाना भी कभी-कभी आप ज़्यादा डाल देते हो, कभी-कभी मछली काफ़ी भूखे रहते हैं, विद इन एक मिनट पूरा खाना फिनिश कर लेता है। कभी-कभी भूख उनको नहीं रहता है तो खाना ऐसे ही वेस्ट हो जाता है, तब जाकर क्या होता है पूरा नीचे होकर सड़ जाता है। तो ये जितने भी नीचे जो थोड़े बहुत समुंदर की चीज़ें हैं, थोड़ा पेबल्स है, बहुत सारे स्नंक्स है, डिफरेंट डिफरेंट जितने भी चीज़ें हैं, उसके वजह से क्या होता है छोटे छोटे स्टोन्स के वजह से सारा जितना भी वेस्ट है नीचे रह जाता है और पानी में इतना जल्दी गिलता नहीं है। तो इसमें आप किस तरह के मछलियाँ पाल सकते हो, तो ये फ्रेश वाटर है, जो मिनरल वाटर है तो फ्रेश वाटर होगा। सो इसमें आप आ, बहुत सारे फिशेस पाल सकते हो। जैसे कि मैंने यहाँ पर आप देख सकते हो दो टॉर्टाइज पाले हुए हैं, तो ग्रीन कलर के हैं जो इंडिया में एलिजिबल है, आप पाल सकते हो। हर वैरायटी का आप एलिजिबल नहीं है, परमिशन नहीं है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से। और इसमें गप्पीस है, मॉलीस है, शूटिंग टेल है और रोज़ी बाब्स है, जो आप येलो कलर के छोटे से डॉट देख रहे हो, येलो बाब्स है, मॉलीस है और ये ब्लैक कलर का एक होगा वो भी मॉली है। और यहाँ पर स्नेल भी है, ये जो ग्रीन और येलोइश कलर देख रहे हो ये रिवर स्नेल है। समुंदर का स्नेल मैं एक बार लेकर आया था जब समुंदर में मिला था, तो ये सारे मछलियों ने मिलकर उन्हें खा लिए थे। और ये लॉबस्टर है, लॉबस्टर बहुत खाता है, इसको वेज डाल दो, नॉन वेज डाल दो, कुछ भी डाल दो, फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड में निकल जाता है और बहुत ही एक्टिव रहता है। और इस तरह डिफरेंट डिफरेंट मछलियाँ पाल सकते हो, सब कुछ मिलकर रहते हैं। और यहाँ पर कोई क्रैब भी है जो लंबा सा है, थोड़ा बहुत टेल है, अभी मैं जो आपको दिखा रहा हूँ वो कोई क्रैब है। तो मेरा फेवरेट तो कोई क्रैब है, क्योंकि नेचुरल में कोई का बहुत ही ज़्यादा उगता है और काफ़ी आसानी से सर्वाइवल हो जाता है। तो फ्रेश वाटर हमेशा इनके लिए फ्रेश वाटर इतना फ्रेश होना चाहिए कि आप हिम्मत से इससे भी ग्लास से पानी निकाल कर पी सको, उतना फ्रेश है होना चाहिए। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, आपको अच्छा सा फ़िल्टर लगाना पड़ेगा। फ़िल्टर बायो फ़िल्टर है तो और भी अच्छा है। फ़िल्टर अंदर से ज़्यादा अगर बाहर फ़िल्टर रख रहे हो तो बेस्टर ऑप्शन, बेटर ऑप्शन है। और इसमें मैंने गोल्डन फ़िश भी पालने के लिए ट्राई किया था, लेकिन इनसे उनका बनता नहीं है। शायद इनका वेस्ट उनको अच्छा नहीं लगता या इनका जो भी हो, उन दोनों के बनते नहीं हैं। इन सारे मछलियाँ इकट्ठे रख सकते हैं, लेकिन इसमें आप एक गोल्डन फ़िश रखोगे तो वो खुद भी मरेगा, इनको भी मार देगा। तो मतलब वो काटते नहीं है या एक दूसरे से लगड़ते झगड़ते नहीं है, बस मर जाते हैं। क्यों? आ, शायद इनका वेस्ट और उनका वेस्ट कुछ ऐसा है। और गोल्डन फ़िश आर्टिफिशियली बना हुआ है, जैसे कि साइंटिस्ट वालों ने बनाया, नेचुरल में वो फ़िश नहीं है, तो उसी के कारण शायद उसको बहुत ही केयर की ज़रूरत होता है। तो आप नए हो एक्वेरियम में तो मैं तो एडवाइस करूँगा इस तरह के एक पॉट में सिर्फ एक या दो गोल्ड फिश रखो, क्योंकि दिखने में काफ़ी सुंदर होता है। नहीं, आप उतना रिस्क नहीं लेना चाहते हो, होते हैं तो कम दाम के ही, लेकिन जब भी मर जाते हैं आपको बहुत दुख लगता है। तो मैं आपको एडवाइस करूँगा गोल्डन फिश स्टार्टिंग में मत लो। फिर यहाँ पर आप जीब्रा फिश देख सकते हो, इसमें जीब्रा फिश है, शीशे का है। मैंने पानी नहीं चेंज किया, थोड़ा ऑथेंटिक लुक देने के लिए थोड़ा एक लकड़ी का पुराना टुकड़ा है। और नीचे मैंने आर्टिफिशियल सॉइल रखा हुआ है, ये नेचुरल सॉइल नहीं है, आर्टिफिशियल सॉइल है। तो उससे क्या फ़ायदा होता है कि स्मेल नहीं आता। और जनरली आप जितने भी लोटस के गमले होते हैं वो उनसे अगर गोबर डाल रहे हो तो ईथेन गैस बाहर आते हैं, उससे भी मछलियाँ मर जाते हैं। तो इससे उस तरह का स्मेल नहीं आता। क्लीन नहीं किया हुआ है, आ, मुझे करना पड़ेगा। और आ, पानी भी आप हर दिन चेंज करते रहना, जैसे कि एक कप या एक मग या छोटा सा एक कप हर दिन थोड़ा पुराना पानी निकाल देना, नया पानी डालना। सप्ते में एक या दो बार कंप्लीट पानी चेंज कर दो, पूरा वॉश कर दो, नीचे भी जितना भी वेस्ट है वो सारा निकाल दो। और जब मछलियों को बाहर निकालोगे, बेटर है इस तरह का एक छोटा सा नेट ले लेना। और मछलियों का खाना ये मैं ज़्यादा यूज़ करता हूँ, काफ़ी अच्छा खाना है, मछलियाँ काफ़ी पसंद करते हैं। ये तो मैंने गोल्ड फिश के लिए लिया था, लेकिन काफ़ी अच्छा ब्रांड है। मतलब ये खाने के बाद आप कोई कंप्लेन नहीं करेगा कि ब्लोटिंग सिम्टम।